जय माता दी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फेस के ऊपर पानी वाली एलर्जी हो गई है। पानी वाली एलर्जी मतलब जैसे ही हम कहीं का पानी पी लेते हैं तो हमारे चेहरे के ऊपर दाने हो जाते हैं या गले में इन्फेक्शन हो जाता है, गले में खराश हो जाती है, खांसी आनी शुरू हो जाती है, या नहाने के बाद में हमारे चेहरे के ऊपर बहुत ज़्यादा खुजली हमें महसूस होने लगती है, या आंखें एकदम लाल हो जाती हैं। तो अगर इस तरह के कोई भी सिम्टम्स आपको दिखते हैं अपने अंदर तो आपको पानी से एलर्जी है। अब इस एलर्जी से हम कैसे बच सकते हैं, कैसे हम इसको दूर कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगी। आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरी सुनिएगा। बहुत छोटी सी वीडियो है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, लेकिन बहुत ही उपयोगी वीडियो है, इसलिए इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। तो अगर आपको ऐसा महसूस होता है कि आप अपने घर से कहीं गए हैं, आपने वहाँ का पानी पी लिया और पानी पीते ही या उस पानी पीने के 10 या 15 मिनट के बाद आपको गले में खराश महसूस होती है, या आपको खांसी आनी शुरू हो जाती है, या आपके गले में और आपके फेस पर आपको खुजली होनी महसूस हो जाती है, आपको ऐसा महसूस होता है कि खुजली होनी शुरू हो गई, यानी आपको पानी से एलर्जी है। या आप अपने ही घर में हैं, आपको कहीं जाना नहीं है, कुछ नहीं है, आपने नहाया और नहाने के बाद आपको लगता है आंखें लाल हो जाती हैं। कई लोगों के साथ में ऐसी दिक्कत होती है कि नहाने के बाद में उनकी आंखें एकदम लाल हो जाती हैं, तो यह भी पानी से एलर्जी का लक्षण है। नहाने के बाद चेहरा एकदम लाल हो जाए, चेहरे के ऊपर बहुत बारीक बारीक घमौरी जैसे दाने हो जाएं या उनमें खुजली होने लगे, फेस में ऐसे ही दाने वाने कुछ नहीं दिख रहे हैं फिर भी खुजली होनी शुरू हो गई, यह भी पानी की एलर्जी का एक लक्षण है। अब इन सारी चीज़ों से हम बचेंगे कैसे? अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, कई लोगों के कमेंट आए मेरे पास कि वो आरओ का पानी पीते हैं, लेकिन फिर भी आरओ का पानी पीने के बावजूद भी उनके गले में उन्हें खराश महसूस होती है, उनको खांसी आनी शुरू हो जाती है और उनके गले में उन्हें छाले या दाने जैसे महसूस होते हैं। तो ये सारे लक्षण पानी से एलर्जी के हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि इन लक्षणों से हम इन समस्याओं से निजात कैसे पा सकते हैं और कैसे हम इनको अपने आप से दूर कर सकते हैं।
तो सबसे पहले तो मैं बता दूँ, जिन लोगों का आरओ का पानी पीने से एलर्जी महसूस होती है, यानी आरओ का पानी आप पीते हैं उसके बावजूद भी आपको लगता है गले में खराश हो गई, गले में कांटे जैसे चुभ रहे हैं, खुजली हो रही है, या गले में आपके दाने या छाले महसूस होते हैं, तो आपको क्या करना है कि आपको आरओ का पानी निकालना है। पहले आपको आरओ का पानी निकालना, अगर आप आरओ का ही पीते हैं तो, वरना आप सादे पानी से भी ये बना सकते हैं, जो चीज़ मैं आपको बताने वाली हूँ। आप सादा पानी लगभग पाँच से सात लीटर ले लीजिए, अगर आपके यहाँ कोई बड़ा बर्तन है। उस पानी को आप उबलने के लिए रख दीजिए। तेज़ आंच पर उसमें जैसे ही एक उबाल आएगा, उसके बाद आंच को थोड़ा कम कर दीजिए और उस धीमी आंच के ऊपर आप तीन से चार मिनट इस पानी को उबलने दीजिए। उसके बाद में आंच को आप बंद कर दीजिए, यानी कि उसके बाद में आपको फ्लेम बंद कर देना है। और इसी गर्म पानी के अंदर आपको एक चम्मच फिटकरी का पाउडर डाल देना है। जी हाँ, एक चम्मच आपको पाँच से सात लीटर पानी में फिटकरी का एक चम्मच पाउडर डाल देना है। उसके बाद में किसी बारीक कपड़े से इस पानी को ढक देना है। इसलिए ढकना है ताकि इसके अंदर कोई भी गंदगी ना जाने पाए। फिर इसको ठंडा होने देना है। जब ये पानी पूरी तरीके से रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा, यानी पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा, फिर आपको उसी बारीक कपड़े से इस पानी को छानना है और बोतलों में भर के, अगर आप ठंडा पानी पीते हैं तो आपको बोतलों में भर के फ्रिज में लगा देना है। और अगर आपको फ्रिज का पानी सूट नहीं करता है या आप पीते नहीं हैं तो इस पानी को आप घड़े में भर के रख सकते हैं। घड़े में या सुराही में। घड़ा और सुराही का पानी बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप पीते हैं तो आपको गले का और ये जो संक्रमण वगैरह होता है ये नहीं होगा, गले में आपको प्रॉब्लम नहीं होती है। तो अगर आप इस तरीके से पानी पियेंगे तो आपको ये जो पानी से एलर्जी हो जाती है, खांसी होती है, खराश हो जाती है, दाने छाले हो जाते हैं गले के अंदर, वो धीरे धीरे करके होने बंद हो जाएंगे। अब रही बात नहाने की। नहाने के बाद में आंखें लाल हो जाती हैं, आपके फेस पे खुजली शुरू हो जाती है, तो उसके लिए अब मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ क्या करना है। नहाने के पानी में आप अगर साबर से नहाते हैं तो नहाना बंद कर दीजिए, क्योंकि साबर में आप चीज़ मिला नहीं पाएंगे जो मैं बताने वाली हूँ। आप दो बाल्टी पानी भर के रखिए, उन दोनों बाल्टी में एक एक चम्मच आप फिटकरी का पाउडर डाल दीजिए और उसको अच्छी तरीके से चला दीजिए। उसके बाद में आप इस पानी से नहा लीजिए। लेकिन ध्यान रहे, जब भी आप फिटकरी के पानी से नहाएंगे, साबुन लगाएंगे तो वो साबुन फट जाता है, इसलिए पहले आप साबुन लगा के सादे पानी से नहा लीजिए, उसके बाद आप इस फिटकरी के पानी से ऊपर से नहाइए ताकि आप अच्छी तरीके से अपने बॉडी को साफ़ कर सकें। या आप नहाने के लिए बेसन का या मुल्तानी मिट्टी का उपटन भी यूज कर सकते हैं, तो आप डायरेक्ट फिटकरी के पानी से नहा सकते हैं।
अगर आपके बॉडी में नहाने के बाद बहुत ज़्यादा खुजली महसूस होती है तो आप नहाते समय टिटमोसॉल साबुन का यूज करें। टिटमोसॉल साबुन आता है, किसी भी मेडिकल शॉप में आप मांग लेंगे, आपको 80 से 100 रुपये तक में मिल जाएगा। बहुत ही बेहतरीन साबुन है। कैसी भी बॉडी में खुजली की एलर्जी हो, आपके फेस पर खुजली होती हो, आप इस साबुन को बेहिचक लगाइए, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और तीन से चार बार इस्तेमाल करने के बाद ही आपके बॉडी से, आपके फेस से खुजली पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। ये साबुन चाहे आपके घर में बच्चों को प्रॉब्लम है या आपको है या बुढ़ों को प्रॉब्लम है, आप किसी को भी ये साबुन इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसका किसी तरह का कोई नुकसान, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आँखें लाल हो जाती हैं। बहुत सारे लोगों के बॉडी में ना तो नहाने के बाद खुजली होती है, ना दाने निकलते हैं, उनकी आँखें लाल हो जाती हैं और आँखों में ही काफ़ी देर तक खुजली होती रहती है। आधा पौन घंटे के बाद अपने आप से शांत हो जाती है। तो उसके लिए आपको एकदम शुद्ध, अच्छी वैरायटी का, अच्छी ब्रांड का गुलाब जल अपने पास रखना होगा। अच्छी ब्रांड में गुलाबरी का आप ले सकते हैं, डाबर का गुलाब जल ले सकते हैं। आप मेडिकल स्टोर में ये कह के गुलाब जल खरीद लीजिए कि आँख में डालना है, आँख में डालने वाला गुलाब जल दे दीजिए, वो आपको दे देंगे। उस गुलाब जल को आप किसी ड्राप वाली शीशी में छोटे में भर के रख लीजिए और नहाने के बाद में आप दोनों आँखों में दो दो बूंद गुलाब जल डाल सकते हैं। रोज़ रात में सोने से पहले आप दोनों आँखों में दो दो बूंद गुलाब जल डाल सकते हैं। ये केवल एलर्जी को दूर नहीं करेगा, इससे आपकी आँखें एकदम साफ रहती हैं और आँखों में शीतलता मिलती है, आँखों में काफ़ी आपको रिलैक्स महसूस होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है। धीरे धीरे छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखते रखते आप हमेशा अपने आप को हेल्दी बनाए रख सकते हैं, अपनी परेशानियों को आप अपने आप से दूर कर सकते हैं और आप हमेशा खुश रह सकते हैं, मस्त रह सकते हैं। हमारे लिए प्रयास हमें खुद करना होता है, मेहनत हमें खुद करनी होती है। कोई भी अगर आपके बॉडी के अंदर परेशानी है तो उससे घबराना नहीं है, क्योंकि कोई भी शरीर ऐसा नहीं है जिसके अंदर कुछ ना कुछ दिक्कत ना हो। शरीर भी एक मशीन है। जिस तरीके से समय समय पर मशीन को ऑयल की ज़रूरत होती है, ग्रीसिंग की ज़रूरत होती है, रिपेयरिंग की ज़रूरत होती है, वैसे ही हमारे बॉडी को भी होती है। तो समय समय पर हमें अपने बॉडी को भी पौष्टिक आहार देना होगा, पोषण देना होगा और उसका ध्यान भी रखना होगा। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर काम का वीडियो लगता है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए, शेयर कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।